बालों को झड़ने से रोकने के लिए और बालों को लंबा मोटा घना बनाने की एक ऐसी रेमेडी मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इसका इस्तेमाल करने के बाद में आपके हेयर फॉल में बहुत कमी आने वाली है। साथ ही साथ में बालों को ये काफ़ी ज़्यादा मोटा बना देता है, घना कर देता है, बालों को झड़ने से रोकता है। इस मैजिकल ऑयल को कैसे बना के तैयार करना है चलिए देख लेते हैं। उससे पहले अगर आपने अभी तक pink she चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, जिससे कि आप मेरे ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो इसको बनाने के लिए हमको सबसे पहले ज़रूरत पड़ेगी एक ऑयल की। आप कोई भी अपनी पसंद का ऑयल ले सकते हैं। मैं यहाँ पे ले रही हूँ तिल का तेल, यानी कि सेसमे सीड ऑयल। आप चाहें तो कोकोनट ऑयल ले सकते हैं, ऑलिव ऑयल ले सकते हैं, आलमंड ऑयल ले सकते हैं, या फिर मस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। तो मैंने यहाँ पे रखा है एक पैन को एकदम से लो फ्लेम पे और इसके अंदर मैं डाल देती हूँ इस सेसमे सीड ऑयल को। मैं यहाँ पे ले रही हूँ लगभग हंड्रेड एम एल तिल का तेल। जब तक कि ये ऑयल हमारा गर्म होता है तब तक हम और तैयारी भी कर लेते हैं। तो इसके अंदर हमें डालने के लिए सबसे पहले जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी वो है कैप्सिकम, यानी कि शिमला मिर्च। जी हाँ, शिमला मिर्च हमारे बालों की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। इसके अंदर ऐसी क्वालिटीज पाई जाती हैं, इसका इस्तेमाल करने से बालों की जो झड़ने की प्रॉब्लम है वो दूर होती है। इसके अलावा ये बालों को लंबा और घना बनाने में भी मदद करता है। इसको आप किसी ग्रेटर की मदद से बारीक बारीक ग्रेट भी कर सकते हैं, जिससे कि जब हम इसको ऑयल में डालें तो इसकी सारी की सारी क्वालिटीज़ हमें ऑयल में मिल सकें। या फिर आप इसको छोटा-छोटा सा बारीक बारीक सा कट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे इसको बड़े-बड़े पीसेस में कट किया है। अब मैं इसको एक मिक्सर में डाल के हल्का सा क्रश कर लूँगी। मैं एकदम से बारीक पेस्ट नहीं बनाऊँगी, थोड़ा सा क्रश करना है मुझे। मैं यहाँ पे छोटे साइज़ की दो कैप्सिकम का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप बड़े साइज़ की कैप्सिकम लेते हैं तो एक ही लें। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे कैप्सिकम को इस तरह से क्रश कर लिया है। इसके बाद में जो अगली चीज़ हमको लेनी होगी वो है एलोवेरा लीफ। जी हाँ, हमको चाहिए होगी एक fresh aloe vera leaf. Aloe vera हमारे बालों के लिए कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है हम सब जानते हैं। हमको यहाँ पे मार्केट वाला एलोवेरा जेल का इस्तेमाल नहीं करना होगा, हम इसको ऑयल में डाल के पकाएंगे, इसलिए हमको फ्रेश एलोवेरा लीफ चाहिए होगी। तो इस तरह से मैंने इसको बारीक बारीक से टुकड़ों में कट कर लिया है। इस तरह के छोटे छोटे से पीस आप बना लीजिए। अब जो हमने ऑयल अपना गरम करने के लिए रखा हुआ था उसको देख लेते हैं। ऑयल हल्का गरम हो चुका है। अब तो सबसे पहले हम इसके अंदर डालेंगे एलोवेरा। हमने जो क्यूब्स कट करके रखे हुए हैं उसको इस ऑयल के अंदर डाल देंगे और चम्मच से चलाते हुए इसको एकदम से लो फ्लेम पे पकाएंगे।
अब इसके अंदर हम डाल देंगे शिमला मिर्च। मैंने इसको थोड़ा सा पानी डाल के क्रश किया हुआ था, क्योंकि बिना पानी के इसको डाल के चलाने में मिक्सर में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, तो इसलिए हल्का सा पानी आप डाल लीजिए और जब हम इसको ऑयल में पकाएंगे तो पानी अपने आप जल जाएगा। अब हम इसको एकदम से लो फ्लेम पे पकाएंगे। हमें मीडियम या फिर हाई फ्लेम बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि हाई फ्लेम पे पकाने से इसकी जो क्वालिटीज होती है उनमें थोड़ी कमी आ जाती है। तो इसलिए हमको एकदम से लो फ्लेम रखना है, जिससे कि इसके सारे के सारे गुण इसके अंदर बरकरार रहें। तो सभी चीज़ें हमारी अच्छे से भुन के लाल हो चुकी हैं और हमारा ऑयल बन के तैयार हो चुका है। अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। ठंडा होने के बाद में हम इसको किसी स्ट्रेनर से छान लेंगे। तो इस तरह से ये हमारा मैजिकल ग्रीन ऑयल बनके तैयार हो चुका है। इसको आप दो से तीन महीने तक आराम से स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। अब इसको लगाने का तरीका ये है कि जब भी आपको अपने बालों को धुलना हो उससे एक रात पहले तो आप इसको अपने बालों में अच्छे से मसाज करें और अगली सुबह शैम्पू से अपने बालों को धुल लें। अगर आप ओवरनाइट इसको लगा के नहीं रख सकते तो कम से कम बालों को धुलने के एक घंटे पहले इससे अपने बालों में अच्छे से मसाज ज़रूर करें। ऐसा करने से आपके बालों की लंबाई बहुत तेज़ी से बढ़ने लगेगी और हेयर फॉल की प्रॉब्लम भी दूर होगी, साथ ही साथ बाल मोटे और घने भी बनेंगे। उम्मीद करती हूँ कि video पसंद आया होगा। video अच्छा लगा हो तो video को लाइक कर देना, शेयर कर देना और pink she channel को सब्सक्राइब जरूर करना। मैं मिलूंगी आपसे ऐसे ही किसी अगले video में, तब तक के लिए बाय बाय।